नमस्ते दोस्तों, हिंदी का एक बहुत ही छोटा लेकिन सबसे सुंदर शब्द है जो कि सिर्फ एक अक्षर और दो मात्रा से मिलकर बना हुआ है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ माँ की। माँ का कोई एक दिन, कोई एक पल, कोई व्यक्ति तय नहीं कर सकता, लेकिन फिर भी अगर कोई मुझसे पूछे कि अपनेपन की परिभाषा क्या है तो मेरे दिमाग में सिर्फ एक शब्द आता है और वो है माँ। जी हाँ, ये बात है सन 2005 की, जब मैं MACT Bhopal में था तो सुबह-सुबह मेरी माँ का फ़ोन आया कि लिखो कुछ अपनी माँ के बारे में। तो मैंने कलम उठाई और डायरी के पन्नों में कुछ लिख दिया और आज वही पंक्तियाँ आप सबको सुनाने जा रहा हूँ कि माँ नहीं है एक शब्द मात्र, माँ एक परिभाषा है अपनेपन की, माँ एक आशा है जीने की। घुप अंधेरे में उम्मीद की एक किरण है माँ। माँ नहीं जानती नींद क्या चीज़ है, लेकिन हाँ सपने देखती है माँ, और सपने में आता हूँ मैं, मैं, हाँ मैं जिसके लिए है माँ। माँ चाहती है कि मैं एक तार बनूं, तार जो झंकृत हो तो राग भैरवी भी शर्मा जाए, तार जो चमके तो सूरज भी रह रहे घबराए। लो मैं आज वो तार बन गया माँ, लेकिन ये क्या, कहाँ है माँ? आज माँ की आंखों में नींद है, नींद जिसका अर्थ भी नहीं जानती थी माँ, नींद जो अब नहीं टूटेगी कभी, क्योंकि माँ एक एहसास है किसी के होने का ना होने पर भी, क्योंकि माँ एक आशा है जीने की, क्योंकि माँ एक परिभाषा है अपनेपन की। तो आप भी लिखिए कुछ अपनी माँ के बारे में, यकीन मानिए आपको भी अच्छा लगेगा और आपकी माँ को भी। बताइएगा ज़रूर ये पंक्तियाँ आपको कैसी लगी। Happy mothers day.